नेक्स्ट जो हमारी डिजीज कंडीशन है एंडोक्राइन सिस्टम के अंदर ही है, वो है पैराथायरॉयड हार्मोन की डिजीज, पैराथायरॉयड ग्लैंड की डिजीज कंडीशन। दो हैं, हाइपोपैराथायरॉयडिज्म और हाइपर पैराथायरॉयडिज्म। एक एक करके पढ़ेंगे। सबसे पहले हमारी डिजीज कंडीशन हाइपोपैराथायरॉयडिज्म। वर्ड से ही हाइपो मतलब डिक्रीज या फिर डेफिशिएंसी। तो it is a disease condition of under functioning of the parathyroid gland. जब भी हमारी पैराथायरॉयड ग्लैंड है उसकी फंक्शनिंग कम हो जाती है, उसी को हम बोलते हैं हाइपोपैराथायरॉयडिज्म। और जो मेन काम है पैराथायरॉयड ग्लैंड का, वो ये रिलीज करती है पैराथ हार्मोन, पैराथ हार्मोन। और वो जो पैराथ हार्मोन है उसका काम है बोन से निकाल के कैल्शियम को और ब्लड के अंदर लेके आना। जस्ट अपोजिट टू थायराइड जो हमारी ग्लैंड काम करती थी, थायराइड ग्लैंड तीन हार्मोन सिक्रेट करती थी, टी थ्री, टी फोर और कैल्सिटोनिन। कैल्सिटोनिन हार्मोन का काम था कि ब्लड से कैल्शियम को निकाल के बोन के अंदर डालना। उसके जस्ट अपोजिट काम है पैराथ हार्मोन का, ये जो कैल्शियम है उसको बोन से निकालेगा, बोन से निकाल के ब्लड के अंदर डाल देता है। तो अगर हाइपोपैराथायरॉयडिज्म यानी कि पैराथायरॉयड ग्लैंड की कोई दिक्कत हो गई जिसकी वजह से उसका सिक्रेशंस कम हो गया, क्या क्या इसके कोजेज हो सकते हैं, क्या क्या साइन सिम्टम है, देखो सबसे पहले देखेंगे कोजेज कि क्यों हाइपोपैराथायरॉयडिज्म या पैराथार्मोन की डिक्रीज या फिर डेफिशिएंसी क्यों होती है। कोई इन्फेक्शन हो गया हमारी पैराथायरॉयड ग्लैंड को, कोई इंजरी होगी पैराथायरॉयड ग्लैंड को, ट्रोमा, इंजरी ड्यूरिंग थायराइडेक्टमी। अब जब भी हम थायराइड ग्लैंड की कोई प्रोसीजर कर रहे थे या थायराइडेक्टमी उसको निकाल रहे थे, उस टाइम उसको पैराथायरॉयड ग्लैंड को इंजरी होगी जिसकी वजह से उसने अपने हार्मोन सिक्रेशंस कम कर दिए। ये थे हमारे हाइपोपैराथायरॉयडिज्म के कोजेज। अब बात करते हैं साइन एंड सिम्टम। इसका काम क्या था कि जो कैल्शियम है उसको बोन से निकाल के ब्लड के अंदर डालना। अब ये कम हो गया, पैराथ हार्मोन है ये ही कम हो गया, तो ये अब निकालेगा नहीं, बोन से निकाल के ब्लड में जो कैल्शियम उसको नहीं डालेगा, तो ऑटोमेटिक ब्लड के अंदर हमारे कैल्शियम की लेवल कम हो जाएगी। आई बात समझ कि बोन से निकाल के ब्लड के अंदर था इसका डालने का काम, तो अगर ये बोन से नहीं निकालेगा, ब्लड के अंदर नहीं डालेगा, तो ब्लड के अंदर कैल्शियम की लेवल कम होगी, हाइपोकैल्सीमिया। तो मेन जो इसका सिम्टम्स है क्लिनिकल साइन सिम्टम के अंदर सबसे जो मेन जो सिम्टम है वो इसका हाइपोकैल्सीमिया। वीकनेस हो सकती है, स्ट्रेंथ कम हो जाएगी, बोन्स के अंदर भी स्ट्रेंथ कम हो जाएगी, ओस्टियोमलेशिया के भी चांस हो सकते हैं। ओस्टियोमलेशिया यानी कि increase softening of the bone, bone के अंदर एक, अगर एक्सेस में डिपॉजिट हो ही जा रहा है, जो पैराथायरॉयड हार्मोन है वो निकाल नहीं रहा बोन के अंदर, वो डिपॉजिट हो रहा है, तो वो भी हमारी बोन की दिक्कत आगे फ्रैक्चर के चांस, ओस्टियोमलेशिया, ऑस्टियोपोरोसिस जैसी डिजीज कंडीशन बीमारियां कर सकता है। रीनल स्टोन हो सकता है, सस्पेक्टेड फॉर पैथोलॉजिकल फ्रैक्चर के भी चांसेस हो सकते हैं, डिसरिदमिया, टेटनी के चांस हो सकते हैं, ब्रोंकोस्पाज्म, ब्रीथिंग डिफिकल्टी हो जाएगी। और दो मेन इंपॉर्टेंट साइन है वो चोस्टिक और ट्राउसियस साइन। जब भी हमारी ब्लड के अंदर कैल्शियम की लेवल कम होती है तो दो इंपॉर्टेंट साइन दिखते हैं, चोस्टिक और ट्राउसियस साइन। ये हाइपोकैल्सीमिया की वजह से होते हैं। चोस्टिक साइन हमारी फेस की मसल्स अलग अलग जो हमारी फेस की मसल्स हैं वो नॉर्मल से थोड़ी सी अब नॉर्मल सी, थोड़ी सी अलग सी उनकी फॉर्मेटी दिखेगी। ट्राउसियस साइन जब भी हम बीपी कफ बांधेंगे हमारे हाथ पे और उसको इन्फ्लेट करेंगे तो हमारी जो फिंगर्स की मूवमेंट है वो अब नॉर्मल हो जाएगी। ये तभी होता है जब हमारे ब्लड के अंदर हाई कैल्शियम की लेवल कम हो या फिर हाइपोकैल्शियम हो। हाइपोथायरॉयडिज्म की वजह से यूरिनरी रिटेंशन के भी चांस है। ये कुछ हमारे साइन एंड सिम्टम्स हैं hypo-parathyroidism डिजीज कंडीशन की वजह से। बात करते हैं हम ट्रीटमेंट की। ट्रीटमेंट से पहले डायग्नोस है। डायग्नोस क्या कर सकते हैं हम? ब्लड के अंदर कैल्शियम का लेवल चेक कर सकते हैं। डायग्नोसिस की बात करें, ब्लड के अंदर कैल्शियम का लेवल चेक कर सकते हैं, पैराथ हार्मोन का लेवल चेक कर सकते हैं जो कि पैराथायरॉयड ग्लैंड सिक्रेट करती है। उसके बाद है ट्रीटमेंट। ट्रीटमेंट के अंदर अगर इसके अंदर क्या है, कैल्शियम की लेवल कम हो रही है ब्लड के अंदर, तो हम कैल्शियम ग्लूकोनेट के इंजेक्शन देंगे, टैबलेट देंगे कैल्शियम की और विटामिन डी के इंजेक्शन। ये इसका हमारा मेन ट्रीटमेंट है hypoparathyroidism. Important disease condition definition, क्या क्या कोज है, क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन, डायग्नोसिस, कैल्शियम का लेवल चेक कर सकते हैं ब्लड के अंदर, पैराथ हार्मोन चेक कर सकते हैं और लास्ट में ट्रीटमेंट, कैल्शियम देंगे, कैल्शियम की टैबलेट देंगे, इंजेक्शन देंगे और विटामिन डी की।